राजस्थान की श्री करणपूर विधानसवा सीट पर होने वाले चुनाव से पहले बीजेपी ने बड़ा दाव खेला है पार्टी ने राजसरकार कैबिनेट में उन्हें चुनाव जीतने से पहले ही जगा दे दी है जैपुर स्थित राजभवन में सुरेंदरपाल सिंग ने पद और गोपनेता किशपतली सुरेंदरपाल को भचनलाल सरकार में राज्यमंत्री बनाया गया है कहा जा रहा है कि ऐसा पहली बार हो रहा है जब किसी प्रत्याशी को चुनाव जीतने से पहले कैबिनेट मिनिस्टर बनाया गया हो दरसल श्री करणपूर श्री गंगा नगर जिले की वही सीट है जिस पर इस सीट से 75 साल के कॉंग्रेस नेता गुरमीच सिंग कुनर विधायक थे मौजूदा विधानसभा चुनाव में उन्हें फिर से टिकेट मिला था लेकिन कुनर का 15 नवंबर को निधन हो गया ऐसे में चुनाव आयोगनी श्री करणपूर ने रवाचन सीट पर वोटिंग को स्थगित कर दिया था अब 5 जनवरी को सीट पर वोटिंग होगी लेकिन सुरेंदर पाल को मिनिस्टर बनाने के कारण सियासी गर्मी बढ़ गई है विपक्ष भी लगातार हमलावर है राजस्थान के पूर उप मुख्यमंत्रे और कॉंग्रेस नेता सचिन पाइलेट ने ट्वीट कर बीजेपी सरकार को घेरा उन्होंने कहा श्रीकर्णपूर में विधान सभा उपक्ष नाव के साथ वर्तमान में आचार सहिंता लागू है मगर भाजपा ने आचार सहिंता के बीच अपने पृत्याशी को मंत्री पत देका श्रीकर्णपूर के मतदाताओं को प्रलोभन देने जस्सा काम किया है श्रीकर्णपूर की स्वाभिमानी जनताइस अलोक तांत्रिक और अमर्यादेत कदम के पीछे राजनीती को समझ रही है चुनाव आयोग को इस मामले का संग्यान लेकर उचित कारवाई करनी चाहिए कॉंग्रेस इस मामले को चुनाव आयोक के संग्यान मिलाकर कारवाई की मांग करेगी लेकिन श्री कंणपूर्ट की सीट कॉंग्रेस पार्टी बड़े अंतर से जीतेगी भाजपा का अहंकार साथवे आस्मान पर है भाजपा ने चुनाव आयोक को ठेंगा दिखा कर आदर्श आचार सहिंता का उलंगन करते हुए श्री कंणपूर्ट सीट से भाजपा प्रत्याशी श्री सोरेंद्र पाल टीटी को मंतरी पद की शपत दिलाई है हाला कि बीजेपी ने कॉंग्रिस के आरोपों पर पलटवार किया है बीजेपी नेता राजंद राठोर ने कहा कि सन्विधान के आर्टिकल 164 में नहीत प्रावधानों के तहट किसी विव्यक्ति को बिदा निर्वाचित हुए शे महिने तक मंतरी पद धारण का आधिकार है इस सन्विधानी प्रावधान के अनुसार मुख्य मंतरी के सलहा पर राजिपाल महुदे द्वारा किसी भी व्यक्ति को मंतरी पद की शपत दिलाई जा सकती है इसके बाद 6 महिने के अंदर उसे विधान मंडल का सदसे निर्वाचित होना जरूरी है इसने सुरेंदर पाल सिंग टीटी के राज्यमंत्री के रूप में लिए गई शपत सम्विधान के प्रावधानों के नुरूप ही है उधर सुरेंदर पाल का बयान भी सामने आया है को समानित किया दो पूरे प्रदेश में सिक्थ समाज के अंदर बहुत खुशी है एक मेसेज दिया रहे हैं कि आप जीत रहे हैं यह जाप देखिए आप देखिए यह तो जीतने के लिए चुनाव लड़ रहे हैं और जीतेंगे आपकी दौाउं से जीतेंगे